हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल पे। आज हम पढ़ेंगे बीएससी फ़र्स्ट ईयर का जो आपका टॉपिक है Life Cycle of Ectocarpus. इसका हमारा पैटर्न आप देख लीजिए। फर्स्ट हम पढ़ेंगे introduction, thallus structure, reproduction, alternation of generation. Introduction में देखिए सिस्टमेटिक पोजीशन, इसे हम क्लासिफिकेशन भी कह सकते हैं। डिवीज़न एल्गी, क्लास फाइसोफाइसी जो हम प्रीवियस वीडियो में पढ़ चुके हैं। Order Ectocarpores, family Ectocarpaceae, genus Ectocarpus. देखिए ये जो होता है ये thirty two genera ninety three species in India में पाए जाते हैं और two forty genera fifteen hundred species in world में पाए जाते हैं। ये जो होती है गोल्ड गोल्डन ब्राउन एल्गी होती हैं, सेंथोफिल पिगमेंट फ्यूकोजेंथियन होते हैं और 99.7% मैरीन वाटर में प्रेजेंट होती है और 3.3 remain fresh water. Plant body multicellular colonial, photosynthesis pigment are present, chlorophyll A, C, beta carotene, xanthophyll is present. Habitat marine water algae, rhizoids, Ectocarpus fasciculatus, fish, some epiphytes. Okay, देखिए प्लांट बॉडी क्या होती है, filamentous, branched, heterotrichous, rhizoids, two layers, inner outer cell wall, chlorophyll R F M बनता है, ऑयल्स, लेमेराइन, मैनिटियल। ठीक है, और थैलस स्ट्रक्चर आप इसका देख सकते हैं डायग्राम पे। और थर्ड था रिप्रोडक्शन। रिप्रोडक्शन इसमें होता है एसेक्सुअल और सेक्सुअल टाइप से। जो आपका एसेक्सुअल है जूस्पोर्स बाई फ्लैजिलेट होता है, स्पोरोफाइटिक प्लांट स्पोरेंजिया बनाते हैं। फिर देखिए ये होता है यूनिसेलुलर स्पोरेंजिया, जो स्पोरेंजिया होता है आपका, और होता है फेरिलोक्यूलर स्पोरेंजिया। ठीक है, तो आप डायग्राम में देख सकते हैं कि एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन किस प्रकार से होता है। और सेकंड है सेक्सुअल रिप्रोडक्शन जो कि होता है आइसोगोमस टाइप्स। ठीक है, ये हैप्लोइड प्लांट से स्टार्ट होकर एक न्यू प्लांट जनरेट करता है, लास्ट में स्पोरोफाइटिक प्लांट भी कह सकते हैं जिसे हम। देखिए दोस्तों, आप डायग्राम के हिसाब से इसे समझ सकते हैं और आप एग्ज़ाम पेपर जब आपका होगा उसमें भी आप डायग्राम से इसे एक्सप्लेन कर सकते हैं, डायग्राम बना के। आई होप जब आप डायग्राम बना के एक्सप्लेन करते हैं तो टीचर पे अच्छा इंप्रेशन जाता है और आपको उस क्वेश्चन के फुल मार्क्स मिल सकते हैं। ठीक है, और ज़्यादातर आप पॉइंट बनाकर लिखने की कोशिश कीजिएगा अपने आंसर्स में। ठीक है, इससे आपके अच्छे मार्क्स आएंगे।
और लास्ट है अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन, ये आप डायग्राम से देख सकते हैं। इस, इसमें एक स्पोरोफाइटिक प्लांट होता है और एक गैमेटोफाइटिक प्लांट होता है, जिसमें स्पोरोफाइटिक प्लांट टू एक्स प्रेजेंट और गैमेटोफाइट प्लांट एक्स। तो आप देख सकते हैं और समझ सकते हैं अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन को डायग्राम के हिसाब से। और दोस्तों आप एग्ज़ाम पेपर में डायग्राम ज़्यादा से ज़्यादा बनाइएगा, ठीक है, उसमें मार्क्स बहुत बेस्ट मिलते हैं। दोस्तों वीडियो के लास्ट तक बने रहने के लिए थैंक यू सो मच। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट पर बताइएगा कि आपको वीडियो कैसी लगी और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा।